हेलो एवरीवन, कहानी की स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है, दो भाइयों ने मिलकर एक स्कूल बनाया, जिसमें एक तरफ़ अच्छाई सिखाई जाती थी और दूसरी तरफ़ बुराई सिखाई जाती थी। मतलब एक तरफ़ अच्छा जादू सिखाया जाता था और दूसरी तरफ़ बुरा जादू सिखाया जाता था। और ये स्कूल उन्होंने अच्छाई और बुराई का संतुलन बनाने के लिए बनाया था। और स्कूल का नाम school for good and evil था। तभी हमें उन दोनों भाइयों में fight होते हुए दिखाते हैं, जहाँ बुरा वाला भाई जिसका नाम रफाइल होता है, वो जादू का इस्तेमाल करके जीत जाता है और फिर हमें पता लगता है वो सिर्फ़ प्रैक्टिस कर रहे थे। तभी अच्छा वाला भाई जिसका नाम रियोन होता है, वो कहता है, तुम धोखे से जीते हो। तो रफाइल फिर से मुकाबला करने को कहता है और इस बार वो जादू का पूरा इस्तेमाल करते हैं, जिसमें रफाइल उस मुकाबले को असलियत बना देता है और वो एक ऐसा जादू इस्तेमाल करता है जो उसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था, जो कि ब्लड का जादू होता है। और फिर वो लड़ते लड़ते एक पहाड़ के पास पहुँच जाते हैं, जहाँ रियोन किसी तरह रफाइल को पहाड़ से नीचे फेंक देता है, जिसके बाद हमें दो साल बाद का टाइम दिखाया जाता है, जहाँ इंसानी दुनिया में एक सोफी नाम की लड़की वो अपने फादर और स्टेप मॉम के साथ रहती थी। वो देखने में काफ़ी खूबसूरत थी और वो चाहती थी वो किसी तरह एक प्रिंसेस बन जाए। और वहीं उसी शहर में एक और लड़की रहती थी जिसका नाम एगेथा होता है। शहर के सारे लोग उसे बिच बुलाया करते थे। किस्मत से वो दोनों दोस्त थी। हालाँकि दोनों ही एक दूसरे से बहुत अलग थी, लेकिन उनकी दोस्ती बहुत गहरी थी और वो तब से दोस्त थी जब सोफी की मॉम की डेथ हुई थी, जिसके बाद हमें दिखाते हैं वो दोनों स्कूल जाती हैं और उसके बाद में वो एक बुक स्टोर पे जाती हैं, जहां एगेथा भूत प्रेत की बुक्स लेती है और सोफी परी और प्रिंसेस वाली बुक्स लेती है। लेकिन बुक स्टोर कीपर सोफी को एक बुक देता है, जो कि school for good and evil से आई होती है, लेकिन उन दोनों को उस स्कूल के बारे में कुछ नहीं पता होता है। तो सोफी पूछती है, ये किस जगह है? जिसपे वो बुक स्टोर कीपर बताती है, ये किसी को नहीं पता है ये स्कूल कहाँ पर है, इसी दुनिया में है या फिर किसी और दुनिया में है। वो बताती है, सारी कहानियां भी यहीं से स्टार्ट हुई हैं, वो यहीं लिखी जाती हैं। लेकिन एगेथा उसकी बात का विश्वास नहीं करती है। तो वो बताती है कि अब से 20 साल पहले योना नाम की लड़की को इसी स्कूल के मॉन्स्टर उठाकर ले गए थे, जिसका आज तक कुछ भी नहीं पता है। तभी वो दोनों वहां से चली जाती हैं और सोफी उस स्कूल में जाने के लिए एक लेटर लिखती है, क्योंकि वो अपनी लाइफ से परेशान हो गई थी। उसे अपनी लाइफ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी। उसकी स्टेप मदर उसे बहुत बुली किया करती थी और वो उस लेटर को लिख के एक पेड़ पे लगा देती है, जहां सोफी और एगेथा का नाम भी लिखा होता है और तभी वहां पर एगेथा भी आ जाती है। तो सोफी उस स्कूल में जाने के बारे में उसे बताती है, लेकिन एगेथा उसे जाने से मना करती है और उसे ना जाने के लिए मना लेती है। पर सोफी के दिल में कुछ और ही होता है। वो रात को वहीं आ जाती है, लेकिन एगेथा को भी उस पर शक था, इसलिए वो भी उसका पीछा करते करते वहीं आ जाती है और उन दोनों में बात ही हो रही होती है कि वहां पर एक फॉक्स से बना हुआ मॉन्स्टर आ जाता है, जो कि सोफी को पकड़कर ले जाने लगता है। तो एगेथा भी उसके हाथ पकड़ ले तो वो उन दोनों को ही एक जगह ले जाकर छोड़ देता है, जहाँ अचानक से एक बहुत बड़ा सा बाज आ जाता है और वो उन दोनों को वहाँ से उठाकर ले जाता है, जहाँ वो एगेथा को अच्छाई के स्कूल में और सोफी को बुराई के स्कूल में छोड़ देता है। तो सोफी वहाँ के वुल्फ गार्ड से कहती है, मैं यहाँ गलती से आ गई हूँ, मुझे अच्छाई के स्कूल में होना चाहिए था। लेकिन वो उसकी बात को नहीं सुनता है और उसे अंदर भेज देता है। तो वो अंदर जाकर एक लेडी से शिकायत करती है, जिसका नाम लेडी लेसो होता है, जो कि बुराई की स्कूल की प्रिंसिपल होती है। लेकिन वो उसे बताती है कि परिंदे से कभी भी गलती नहीं होती है। तभी हमें एगेथा को दिखाते हैं, जो कि अच्छाई के स्कूल में होती है। लेकिन वहाँ के कुछ स्टूडेंट एगेथा के बालों और कपड़ों की हँसी उड़ा रहे होते हैं। तुम तो बिल्कुल चुड़ैल लग रही हो, तुम्हें इस स्कूल में नहीं आना चाहिए था, तुम शायद गलती से यहाँ आ गई हो। लेकिन तभी पर यह एगेथा को जबरिया अंदर ले जाती है, जहाँ उसकी मुलाकात एक लेडी से होती है, जिसका नाम प्रोफेसर डेबी होता है, जिससे एगेथा कहती है वो यहाँ नहीं आना चाहती थी, यहाँ तो उसकी दोस्त आना चाहती थी। तो प्रोफेसर बताती है नेवर यहाँ नहीं आ सकती और परिंदे से कभी गलती नहीं होती है। एगेथा को नेवर का मतलब नहीं पता होता है, तो इसलिए प्रोफेसर उसे बताती हैं जो बच्चे बुराई के स्कूल में जाते हैं उन्हें नेवर बुलाया जाता है, क्योंकि वो कभी भी खुश नहीं रहते हैं, और जो बच्चे अच्छाई के स्कूल में आते हैं उन्हें एवर बुलाया जाता है, क्योंकि वो हमेशा खुश रहते हैं। जिसके बाद उन सारे बच्चों को एक हॉल में बुलाया जाता है, जहां एगेथा एक बहुत भारी सी गाउन पहनकर आई होती है और उधर सोफी सिर्फ सिंपल से ब्लैक कपड़े पहनी हुई होती है, जबकि उन दोनों की पसंद इससे बिल्कुल उल्टी होती है। पर बुराई के लोग हमेशा काले और सिंपल कपड़े पहनते हैं और अच्छाई वाले लोग फैशनेबल कपड़े पहनते हैं। तभी उसके बाद में एवर मतलब अच्छे लोग अपनी स्किल्स दिखाते हैं और उस दुनिया के अगले राजा डेट्रोस को दिखाया जाता है, तो वो भी अपनी कुछ स्किल्स दिखाता है, जिसके बाद में नेवर्स मतलब बुरे बच्चों में से एक बच्चा उसको चैलेंज कर देता है, तो उन दोनों के बीच में मुकाबला होता है। लेकिन डेट्रोस उस साइक्लोप को हरा देता है क्योंकि उसके पास में एक्स कैलिबर होती है। तभी डेट्रोस का ध्यान सोफी और एगेथा दोनों पे ही जाता है, लेकिन वो एक दूसरी लड़की के पास जाकर बैठ जाता है। तभी वहां पर स्कूल के हेडमास्टर रियोन आते हैं, जो कि अब काफी बूढ़े हो गए होते हैं। वो उन बच्चों से कहते हैं तुम सबको अच्छे से पढ़ना है और सारे रूल फॉलो करना है, क्योंकि जो बेस्ट स्टूडेंट होगा उसी को स्टोरियन चुनेगा, उसी की स्टोरी इंसानों की दुनिया में पहुंचाई जाएगी, जिससे वो लोग प्रेरित होकर अपना लक्ष्य चुन सकें। और तभी अचानक से सोफी पूछती है अगर कोई गलत स्कूल में आ गया हो तो, और फिर एगेथा कहती है या फिर यहाँ गलती से आ गया हो तो। उस पर मास्टर रियोन कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर गलतियां नहीं होती हैं, और वो ये कहकर वहां से चले जाते हैं। तभी रात में उन दोनों को ही उनके क्लास के बच्चे परेशान करते हैं क्योंकि वो रीडर होती हैं, मतलब वो इंसानी दुनिया से आई होती हैं।
जहाँ एगिथा सोफी से मिलने के लिए ईविल वाले स्कूल में आ रही होती है तो वो रास्ते में उन दोनों स्कूल की प्रिंसिपल को बात करते हुए सुनती है और जब वो दोनों वहाँ से चली जाती हैं, तब उस रूम में वहाँ पर रफाइल दिखाई देता है, जो कि उससे कहता है, सोफी अब हमेशा के लिए उसकी है और फिर वो गायब हो जाता है। तभी वो भी ईविल स्कूल पहुँच जाती है, जहाँ सोफी के क्लासमेट उसको परेशान कर रहे होते हैं और उसके बाल काटने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन सोफी उल्टा उसी को मारने लगती है और उसके साथ में बहुत बुरा बर्ताव करती है। तभी उसकी नज़र एगिथा पे पड़ जाती है तो वो उसको देखकर उसके पास आ जाती है। तो वो दोनों मिलकर स्टोरियन के पास जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ सिर्फ़ एक पेन और बुक होती है, जो कि अपने आप ही लिख रही होती है। तभी वहाँ पर रियोन आ जाता है और कहता है, तुम्हारे अलावा यहाँ तक कोई भी नहीं आ पाया है। तुम दोनों इतनी खास हो तो यहाँ से जाना क्यों चाहती हो? तो उस पर सोफी कहती है, ये जाना चाहती है, मैं नहीं जाना चाहती हूँ, बस मुझे तो गलत स्कूल में भेज दिया गया है। हालाँकि एगथा खुद को और सोफी दोनों को ही वापस ले जाना चाहती थी, पर सोफी उसे समझाती है कि उसे वो लाइफ बिल्कुल भी पसंद नहीं है। पर एगथा को रियोन पे विश्वास नहीं होता है तो वो उनसे पूछती है कि स्नो व्हाइट और सारी कहानियाँ जो उन्होंने पढ़ी हैं, वो वो सब सच्ची हैं? जिस पे रियोन उन्हें बताता है, तुमने जितनी भी कहानी पढ़ी है, जैसे सिंदबाद, सिंड्रेला, स्नो व्हाइट और जितनी भी, वो सारी कहानियाँ नहीं, सच्चाई है। उसमें से सारे लोग इस स्कूल के स्टूडेंट रह चुके हैं। और फिर वो सोफी से कहता है, अगर तुम बुरी नहीं हो और तुम्हें अच्छाई के स्कूल में जाना है, वो उससे कहता है, बुराई जो चीज़ कभी हासिल नहीं कर सकती, उस चीज़ को हासिल करके दिखाओ और साबित कर दो मुझसे गलती हुई। तो सोफी कहती है, मेरे पास सब कुछ है, अच्छे बाल हैं, मैं सुंदर हूँ, यही सारी चीज़ें चाहिए होती हैं अच्छाई के स्कूल में जाने के लिए। लेकिन एगिथा उसे समझाती है कि वो ये सारी चीज़ें नहीं है, वो एक्चुअल में सच्चा प्यार है। तुम्हें सच्चे प्यार को ढूंढ कर उसको किस करनी होगी, जिससे ये साबित हो जाएगा तुम अच्छी हो। तभी रियोन उन्हें उनके क्लासेस में भेज देता है, जहाँ एगिथा की क्लासमेट उसे डराती हैं और कहती हैं, अगर तुम तीन बार फेल हो गई तो तुम्हें स्कूल से निकाल दिया जाएगा। जिसपे एगिथा और खुश हो जाती है और पूछती है कि सच में निकाल दिया जाएगा? तो वो कहती है, निकालने से मतलब तुम्हें कुछ बना दिया जाएगा, जैसे बोलता हुआ टी पॉट। तभी उनकी टीचर वहाँ आती है, जो कि उनकी मुस्कुराने का टेस्ट लेती है, जिसमें एगिथा फेल हो जाती है। और इधर सोफी की बदसूरती की क्लास चल रही होती है और वो भी उसमें फेल हो जाती है, जिसके बाद में वो दोनों कॉमन हॉल में मिलते हैं, जहाँ एगिथा सोफी को राजकुमार के नाम बताती है। लेकिन सोफी का दिल डेट्रोस पे आ गया होता है तो वो एगिथा को एक लेटर देती है, जो कि डेट्रोस के लिए होता है। तभी एगिथा अपनी जंगल की क्लास में जा रही होती है, जहाँ वो डेट्रोस को वो लेटर दे देती है और तभी वो लोग जंगल में जाते हैं, जहाँ उनका टीचर उन्हें कुछ खूबसूरत फ्लावर दिखाता है, जो कि असल में काफ़ी खतरनाक फ्लावर होते हैं। और उसके बाद में वो उन्हें एक पंपकिन स्केयरक्रो दिखाते हैं और बताते हैं कि ये रात में जागता है। लेकिन तभी वहाँ पर एक ड्रैकर नाम के लड़के के फ्लावर काट लेता है।
जिससे वो लड़का वहाँ से डर के भाग जाता है। तो इस वजह से मास्टर उसे फेल कर देते हैं और ये वो तीसरी बार फेल हुआ होता है। तो एगिता उसके पीछे भाग और उससे कहती है कि ये तुम तीसरी बार फेल हो रहे हो और वो उसका पीछा कर ही रही होती है कि उसके चारों तरफ़ बिजली आ जाती है और वो अचानक से गायब हो जाता है। तभी हमें सोफी को दिखाते हैं जो कि अपनी क्लास में होती है। तो उसके क्लास की रीटा नाम की लड़की उसे परेशान करने लगती है और जैसा कि वो बुराई का स्कूल होता है, इसलिए टीचर उसे नहीं रोकती है, बल्कि उन्हें तो ये सब देखने में मज़ा आता है। तभी रीटा अपने एक टैटू से छोटा सा ड्रैगन निकालती है, जो कि सोफी पे हमला करने लगता है और सोफी कुछ नहीं कर पा रही होती है, वो सिर्फ़ चिल्ला रही होती है। लेकिन तभी अचानक से वहाँ पर बहुत सारी मधुमक्खी आ जाती हैं और उस ड्रैगन को मारने लगती हैं, जिससे रीटा का भी दम घुटने लगता है। तभी सोफी उन मक्खियों को रुकने को कह देती है तो पता लगता है कि वो रफाइल था। तो लेडी लेसो सोफी को अपने साथ ले जाती हैं, जहाँ सोफी पूछती है ये कौन था? तो लेडी लेसो से रफाइल के बारे में बताती हैं और उससे कहती हैं, तुम बहुत पावरफुल हो। लेकिन सोफी उससे खुश नहीं होती है, क्योंकि उसे पावरफुल नहीं बनना था, उसे तो बस अच्छाई वाले स्कूल में जाना था। और लेडी लेसो उससे ये भी कहती हैं कि अगर रफाइल तुम्हें फिर से मिलने आए तो इसके बारे में तुम सिर्फ़ मुझे बताना और किसी को मत बताना। जिसके बाद हमें प्रोफेसर डूबी को दिखाते हैं, जिसके बाद हमें प्रोफेसर डूबी को दिखाते हैं, जो कि एगिथा और बाकी बच्चे को बताती हैं, बुराई हमला करती है और अच्छाई सिर्फ़ बचाव करती है। लेकिन उनकी बात को काटते हुए एगिथा ड्रैकर के बारे में पूछती हैं तो प्रोफेसर उससे कहती हैं, ये स्कूल का रूल है और ये कहकर वो उसे चुप करा देती हैं। तभी वो पास वाली लेक की फ़िश के बारे में बताती हैं, जो कि सबकी विशेष पूरी करती हैं। तो एक एक करके सारी लड़की अपनी विशेष मांगने लगती हैं। तभी एगिथा भी विश मांगती है, जिसमें वो मांगती है, जो लोग भी यहाँ से अपने घर जाना चाहते हैं, वो सब जा सकें। तभी अचानक से वो फ़िश एक लड़की में बदल जाती हैं और वो लड़की एगिथा का शुक्रिया अदा करती है और बताती है उसे अब से कई साल पहले फेल होने की वजह से ये फ़िश बना दिया गया था। वो इतने सालों से लोगों की सारी विशेष पूरी कर रही थी, लेकिन किसी ने भी ऐसी कोई विश नहीं मांगी जिससे वो आज़ाद हो सके। लेकिन एगिथा ने ऐसी विश मांगी थी जिस, जो उसकी भी इच्छा थी, जिससे वो आज़ाद हो गई तो इसलिए वो उसका शुक्रिया अदा करती है और फिर गायब हो जाती है। जिसके बाद वहाँ पर वही परिंदा आ जाता है जो उन दोनों को वहाँ लेके आया था और वो एगिथा पे हमला करने लगता है, लेकिन असल में वो हमला नहीं कर रहा होता है और एगिथा भी देखते ही समझ जाती है कि वो ड्रैकर है, लेकिन उसी टाइम पर वहाँ पर डेट्रोस आ जाता है और उसको मार देता है। हालाँकि एगिथा उससे रुकने को कह रही होती है, लेकिन वो उसकी बात को नहीं सुनता है। उसके बाद में एगिथा गुस्से में आकर डेट्रोस के एक पंच भी मार देती है। तभी एगिथा अपनी प्रोफेसर पे गुस्सा हो रही होती है और कहती है, इसे आप अच्छा ही कहते हैं। प्रोफेसर भी उस पर भड़क जाती है और कहती है, तुम्हारा जादू बहुत पावरफुल है। तुम वो राजकुमारी हो जिसका हम लोगों को बहुत समय से इंतज़ार था। जिसके बाद में एगिथा और सोफी कॉमन हॉल में मिलती हैं। एगिथा को रफाइल के बारे में बताती है तो एगिथा भी उसे बताती है कि उसने भी रफाइल को देखा था। तभी सोफी डेट्रोस के बारे में पूछ रही होती है तो डेट्रोस पीछे से आ जाता है और वो दोनों बात करने लगते हैं। तो एगिथा वहाँ से चली जाती है। तो डेट्रोस उसके लेटर की तारीफ़ कर रहा होता है कि तभी एक बुल्फ सिपाही सोफी को पकड़कर ले जाता है, जहाँ लेडी लेसो सोफी के बाल काट देती हैं और उसे एक रूम में बंद कर देती हैं। तो एक मिरर के थ्रू राफेल उससे बात करता है। वो उससे खूब चढ़ाता है और उसे भरोसा दिला देता है कि कोई भी उसके साथ नहीं है। वो सिर्फ़ रफाइल पे ही भरोसा कर सकती है। तो वो रफाइल की बातों से प्रभावित होकर सोफी डिसाइड करती है, वो डेट्रोस का दिल जीतने के लिए उससे जो भी हो सकेगा वो करेगी। जिसके बाद में हमें दिखाया जाता है सारे स्टूडेंट को एक पिन के थ्रू जादू मिल रहा होता है, जहाँ सोफी बहुत अच्छे स्टाइल में आती है और वो अब कपड़े भी थोड़े स्टाइलिश पहनी होती है। हालाँकि उसकी थीम ब्लैक ही होती है और फिर वो अपना जादू लेकर सबको इग्नोर कर कर वहाँ से चली जाती है और रात में उन लड़कियों को भी अपना दोस्त बना लेती है जो उसे स्टार्टिंग में परेशान कर रही थी, जिसके बाद में वो उन सबकी एक लीडर की तरह बन जाती है। तभी अगले दिन एगिथा उससे बात करती है और उसे बताती है डेट्रोस के पिता ने उनकी दुल्हन गुलीवा को उसकी खूबसूरती के लिए चुना था, लेकिन गुलीवा ने उन्हें धोखा दे दिया, जिनसे उनकी मौत हो गई। मतलब डेट्रोस का दिल जीतने के लिए सिर्फ़ खूबसूरती काफ़ी नहीं होगी। तो अब सूफी को कुछ ऐसा करना होगा जिससे सबको पता लग जाए कि वो अच्छी है, जिसके लिए वो एगथा की बात सुनती है और डेट्रोस के पास जाती है, जो कि एरोस की प्रैक्टिस कर रहा होता है। तो सूफी भी उस तो सूफी भी निशाना लगाने लगती है, लेकिन डेट्रोस उसे बताता है कि बुराई के स्टूडेंट कभी भी सही निशाना नहीं लगा सकते, जिसके बाद सूफी एरो शूट करती है और उसका निशाना बिल्कुल सही होता है। तो ये देखकर डेट्रोस बहुत हैरान हो जाता है, जबकि असल में वो एरो सही निशाने पर एगथा के जादू की वजह से लगी थी। लेकिन डेट्रोस तो सोफी से इम्प्रेस हो ही जाता है तो वो लोग साथ में रहने लगते हैं और डेट्रोस सोफी को अपनी रानी बनाने के लिए पूछ लेता है, लेकिन ये बात किसी को भी पसंद नहीं आती है। हालाँकि डेट्रोस सबसे कहता है, मेरी रानी चुनने का हक सिर्फ़ मुझे है। और एगिता भी उन लोगों से कहती है, कहानियों के हिसाब से सच्चा प्यार कभी भी अलग नहीं हो सकता। तो मास्टर रियोन कहते हैं, इसका पता हम जंगल की चुनौती से लगाएँगे, जिसमें उन दोनों को रात में जंगल में अलग अलग हिस्सों में छोड़ा जाएगा और उन दोनों को एक दूसरे को ढूंढना होगा। और तभी रात में उन दोनों को जंगल के अलग अलग हिस्से में छोड़ दिया जाता है। लेकिन सोफी को जंगल के बारे में कुछ भी नहीं पता होता है और वो उन खूबसूरत फ्लावर के पास में पहुँच जाती है, जो कि उसके काटने लगते हैं। तो वो उनसे बचकर वहाँ से भागती है और फिर उसके बाद में वो पंपकिन स्केयर क्रो के पास पहुँच जाती है, जो कि अब रात में ज़िंदा होता है और उस पर हमला करने लगता है। तो सोफी चिल्ला रही होती है, लेकिन तभी वहाँ पर एगेथा अपने जादू से एक कबूतर बनकर आ जाती है और सोफी को बचा लेती है। तभी वो दोनों वहाँ से भागने लगती हैं तो उन्हें डेट्रोस की आवाज़ आती है। तभी एगेथा वहाँ छिप जाती है और सोफी को डेट्रोस के पास में भेज देती है, लेकिन वहाँ भी स्केयरक्रो आ जाता है, जिससे डेट्रोस लड़ने लगता है और सोफी एक कोने में जाकर छिप जाती है।
लेकिन तभी डेट्रोस की एक्स कैलिबर उसके हाथ से छूटकर एक दूसरी जगह गिर जाती है। तो स्केयरक्रो डेट्रोस को मार रहा होता है। तभी एगथा सोफी को इशारा करती है कि वो एक्स कैलिबर को उठाकर डेट्रोस को दे दे, लेकिन वो डर के मारे बाहर नहीं निकलती है। हालाँकि एगथा उसे काफ़ी बार इशारे करती है, लेकिन वो उसकी बात को नहीं सुनती है। और जब उसे लगता है कि अब डेट्रोस मरने वाला है तो इसलिए वो खुद आकर तलवार को उठाकर डेट्रोस को दे देती है, जिसके बाद में डेट्रोस उसे मार देता है और सोफी पे गुस्सा हो जाता है और उसको छोड़कर चला जाता है। तभी इस वजह से सोफी एगथा पर गुस्सा हो जाती है और वो भी वहाँ से चली जाती है, जिसके बाद में प्रोफेसर एगथा पे गुस्सा होती हैं। सोफी पे भरोसा नहीं है तो वो कहती है, नहीं, मुझे भरोसा नहीं है, सोफी बुरी है। मेरा मानना है कि सारे लोग ही बुरे होते हैं, कोई भी पूरी तरह से अच्छा नहीं होता है, मैं भी बुरी हूँ। तभी हमें सोफी को दिखाते हैं, जो कि बहुत गुस्से में होती है और तभी रफाइल मिरर के थ्रू उससे बात करने लगता है और सोफी को चढ़ाने के लिए वो एगिथा को मिरर में दिखाता है, जो कि कह रही होती है कि सोफी बुरी है, लेकिन वो उसे पूरी बात नहीं दिखाता है, जिससे सोफी को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो रफाइल के बस में हो जाती है, जिसके बाद वो उसे ब्लड वाला मैजिक दे देता है। तभी कुछ देर बाद लेडी लेसो सोफी से मिलने आती हैं, लेकिन वो उन्हें बहुत सुना देती है, जहाँ हमें पता लगता है लेडी लेसो वही लड़की है जो कि सोफी के शहर से 20 साल पहले गायब हो गई थी और उधर डेट्रोस एगथा को अपनी रानी बनने के लिए चुन लेता है, जिसके बाद वहाँ पर सोफी आ जाती है, जो कि अब एक चुड़ैल बन गई होती है और उसका चेहरा भी बहुत खतरनाक लग रहा होता है। अब वो डेट्रोस से कहती है, तुम किसी को भी चुन लो, लेकिन तुम्हारी रानी तो मैं ही बनूँगी। और ये कहकर वहाँ से चली जाती है, जिसके बाद डेट्रोस और बाकी के लोग देखते हैं सोफी ने good and evil दोनों तरफ़ के ही गार्ड और प्रोफेसर को एक छोटे से खिलौने में बदल दिया होता है। तो डेट्रोस सोफी को रोकने के लिए ईविल स्कूल पे हमला करने जाता है और वहाँ जाकर उन पर हमला कर देता है, लेकिन सोफी उनके हमले को रोक देती है और सोफी का प्लान कामयाब हो जाता है, क्योंकि हमेशा पहले बुराई हमला करती है और अच्छाई बचाती है, जो कि सोफी ने किया होता है। तभी अचानक से सारे ईविल बच्चे चेंज होने लगते हैं और वो बहुत खूबसूरत हो जाते हैं और वो अच्छाई के स्टूडेंट बन जाते हैं और अच्छे बच्चे चेंज होकर बुराई के स्टूडेंट बन जाते हैं और वो थोड़े बदसूरत भी बन जाते हैं, जिसके बाद में उन लोगों के बीच में fight होने लगती है। वो सारे लोग एक दूसरे पे हमला करने लगते हैं। तभी एगथा सोफी को समझाने की कोशिश करती है, लेकिन वो जादू से उसे दूर फेंक देती है और हिस्टोरियन के पास चली जाती है, जहां वो रियोन को मारने आई होती है। लेकिन वहां जाकर उसे पता लगता है कि रियोन ही रफाइल है। तो वो कहती है, तुम तो मर गए थे। तो वो बताता है, वो नहीं मरा था, उसने वापस आकर अपने भाई को मार दिया था और उसकी जगह ले ली थी। सोफी को उसके भाई को मारना पसंद नहीं आता है, पर रफाइल उसे बहला और फुसला कर किस कर लेता है, जिससे वहाँ सब तबाह होने लगता है। तो सोफी रफाइल को ये सब रोकने को कहती है, लेकिन वो नहीं रोकता है।
तो सोफी कहती है, मैं सबको नहीं मारना चाहती थी, मैं तो सिर्फ़ राज करना चाहती थी। और तभी वहाँ पर एगथा आ जाती है। तो रफाइल कहता है, अब ये मेरी है, तुम इसे मुझसे नहीं ले जा सकती। जिसपे एगथा कहती है, जब तक मैं ज़िंदा हूँ, मैं उसको कुछ भी नहीं होने दूँगी। तो रफाइल उस पर उस पेन से अटैक कर देता है, लेकिन एगथा के सामने सोफी आ जाती है और वो पेन उसके लग जाता है, जिससे उन दोनों का बंधन टूट जाता है और वहाँ की जितनी तबाही हुई होती है वो वापस से ठीक होने लगती है। तभी वहाँ पर डेट्रोस आ जाता है, जो कि रफाइल को मारने की कोशिश करता है, पर रफाइल उससे बहुत पावरफुल होता है और उससे कहता है, मैं एक्स कैलिबर से नहीं मर सकता, अगर तुम्हारे पिता के हाथ में होती तो शायद मर जाता। जिसके बाद वो डेट्रोस को मारने लगता है और उसकी तलवार भी उसके हाथ से दूर जाकर गिर जाती है। तो सोफी मरते टाइम अपने जादू से उस तलवार को उठाती है और रफाइल के खंजर को उससे गिरा देती है और उसके बाद में एगथा उस तलवार को कूद कर पकड़ लेती है और रफाइल को वहीं मार देती है। पर इधर सोफी मर जाती है तो एगथा उसे देखकर रोने लगती है और उसके आँसू निकलकर सोफी के जख्म पर गिर जाते हैं, जिससे वो अचानक से ठीक हो जाती है। और हमें दिखाते हैं अब अच्छाई और बुराई दोनों के स्टूडेंट एक दूसरे की हेल्प कर रहे होते हैं और वो एक दूसरे के साथ खड़े होते हैं, जिसके बाद वहाँ पर एक पोर्टल खुल जाता है, जो कि उन दोनों के घर का रास्ता होता है। तो सोफी एगथा से कहती है, तुम यहीं डेट्रोस के पास रुक जाओ, मैं वापस अपनी दुनिया में चली जाती हूँ। लेकिन एगथा उसका साथ नहीं छोड़ती है, वो भी उसके साथ में अपनी दुनिया में चली जाती है और वो फिर से उसी ज़िंदगी को जीने लगते हैं। बस फ़र्क इतना होता है कि अब उनके पास में जादू होता है। तभी एक दिन डेट्रोस का एरो इंसानी दुनिया में आ जाता है और उससे आवाज़ आती है कि एगिथा मुझे तुम्हारी ज़रूरत है और यही हमारी मूवी का एंड हो जाता है। गाइस, इस मूवी का नाम school for good and evil है, जो कि हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हुई है। सो गाइस, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो और video को लाइक कर दो।